श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि 9 फरवरी को मौनी अमावस्या का बहुत ही प्यारा सा दिन है और ये वही दिन है जिस दिन हमें शिवलिंग से उठा करके एक छोटी सी चीज़ अपने घर में रखनी होती है। वो कौन सी चीज़ है जिससे हमारे घर में 24 घंटे में चमत्कार होता दिखाई देगा? पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा। मौनी अमावस्या का पर्व है, चुपचाप इस उपाय को कर लेना, पूरे साल आपके घर में कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, हमेशा आपका पूरा परिवार खुश रहेगा, निरोगी रहेगा, स्वस्थ रहेगा। ठीक है, देखो अब आपको क्या बताऊं कि शिवलिंग के ऊपर से हमें कौन सी चीज़ को उठानी है। उससे पहले एक छोटा सा काम आपको करना है। वो काम कौन सा है, यहाँ पे देखो, मौनी अमावस्या का पर्व है। शाम के टाइम पे प्रदोष काल में आपको जाना होगा सबसे पहले अपने घर के आसपास जो भी कोई भी नदी, तालाब, सरोवर, बावड़ी, कुआं हो, वहां पे जाएंगे। कहोगे भैया हम तो बहुत बड़े शहर में रहते हैं, हमारे घर के आसपास में ना तो नदी है, ना तालाब है, ना कुआं है, बावड़ी है, हम क्या करें? तो आपको क्या करना है, अपने घर के किचन में चले जाना और किचन में जहाँ पे पीने का पानी रखते हो ना, मटका हो, परिंडा हो, वहाँ पर आपको एक घी का दिया लंबी बत्ती का लगाएंगे और जो बत्ती आपको लगानी है उस बत्ती की जो दिशा होगी वो साउथ डायरेक्शन यानी कि दक्षिण दिशा की तरफ जला देना। ठीक है, और जब जलाओगे अपने पितरों का ध्यान करेंगे, स्मरण करेंगे और उनसे प्रार्थना करेंगे कि हमारे घर में जो भी समस्याएं हैं आप उन्हें दूर कर दें, हम नादान हैं, नासमझ हैं, हमसे जो भी गलतियां हुई हों आप हमें क्षमा कर दें। क्योंकि जो मौनी अमावस्या या फिर कोई सी भी अमावस्या है वो हमारे पितरों के लिए होती है, पितरों को खुश करने के लिए होती है, उन्हें तृप्त करने के लिए होती है। तो इस उपाय को करिएगा। ठीक है, अब आपको क्या करना है, शाम के टाइम पे दीपक तो आपने लगा दिया, अब जब दीपक लगा दो तो वहीं से किसी भी महादेव के शिवलिंग के पास चले जाना। ठीक है, अब पहले से आपको कुछ चढ़ाना नहीं है, जो भी चीज़ें पहले से वहां पर चढ़ी हुई हैं, चाहे मूंग का दाना हो, चावल का दाना हो, बेलपत्र हो, धतूरा हो, भांग हो, जो कुछ भी चढ़ा हुआ है कोई भी एक चीज़ वहां से उठा लेंगे। अगर वहां पे कोई पंडित जी हैं, ब्राह्मण देवता हैं, तो उनसे मांगना कि वहां से कुछ भी उठा के हमें दे दीजिए। अगर वो नहीं देते हैं तो आपको महादेव के शिवलिंग के ऊपर से कुछ भी एक छोटी सी चीज़ को उठा लेना। ठीक है, उठाने के बाद में एक लाल कपड़ा लेना और उस लाल कपड़े में उस एक छोटी सी चीज़ को डाल देंगे और अच्छे से उसकी पोटली बनाएंगे। अपने घर में जहाँ पे भी रुपए, पैसे, गहने, जेवरात रखते हो उस जगह पे लाल कपड़े में बांध करके रख देना। इस मौनी अमावस्या पे अगली अमावस्या आएगी, आपके घर में कितना परिवर्तन होगा, कितना चमत्कार होगा, आप खुद मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। ठीक है, करिएगा ज़रूर, इससे सुंदर उपाय, इससे प्यारा उपाय मौनी अमावस्या का नहीं हो सकता। ठीक है, समझे आप? तो यहाँ पे हम लोगों ने पहले उपाय की बात कर ली है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। और दूसरा उपाय होगी आपकी कितनी भी पुरानी मनोकामना होगी उसको पूरी करने के लिए। आपकी कुछ इच्छा है लेने की, आप उस चीज़ को ले नहीं पा रहे हो, खरीद नहीं पा रहे हो, या फिर कहीं जा नहीं पा रहे हो, तो आप इस उपाय को करेंगे, ठीक है। देखो, उसके लिए हमें तीन चीज़ों की ज़रूरत है। वो तीन चीज़ कौन से हैं? आपको लेना होगा एक चुटकी काला तिल, गिनना नहीं है, एक चुटकी काला तिल ले लो। साथ ही साथ आपको लेने होंगे पांच लौंग। कितने? पांच लौंग लेंगे। साथ ही साथ पांच काले मिर्च भी, लेकिन जो काला तिल लोगे वो एक चुटकी लेंगे। इन तीनों चीज़ों को लेंगे, एक तांबे का लोटा लेंगे जिसमें जल भर लेना और जल को लेकर के पहुंच जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास में। चाहे तो यह उपाय अपने घर पे करें या फिर महादेव के मंदिर में करें, सुबह दोपहर शाम रात कभी भी कर सकते हैं, ठीक है। अब आप देखो आपको क्या करना है, जैसे ही महादेव के शिवलिंग के पास आप एंट्री लो, जो कुछ भी आपको चढ़ाना है, जो तीन चीज मैंने बताया, काला तिल, लौंग और काली मिर्च, उसे अभी चढ़ाना नहीं है। सबसे पहले एक लोटा जल महादेव के शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोल करके समर्पित करना, जो कुछ भी वहां चढ़ाना हो चढ़ा देना। जब आप पूजन करके महादेव के शिवलिंग से बाहर आएंगे तो महादेव का जो चौखट होगा उसी चौखट के किसी भी साइड, या तो लेफ्ट साइड या तो राइट साइड, आपके पास में जो तीन चीजें हैं, आपकी जो भी कामना है, जो भी विशेष हैं, उनका स्मरण करते हुए कुंदकेश्वर महादेव, फिर से बोल रहा हूं, कुंदकेश्वर महादेव के नाम से चौखट पे रख करके और चुपचाप अपने घर की तरफ चले जाना। लाइफ की कितनी भी पुरानी आपकी मनोकामना होगी, कितनी भी पुरानी आपकी इच्छा होगी, वो सारी विशेष, सारी इच्छाएं महादेव पूरी जरूर करेंगे, ठीक है। सुंदर सा उपाय है, प्यारा सा दिन है, तो आप सभी लोगों को इस उपाय को ज़रूर से ज़रूर करना, ठीक है। दो उपाय आपको समझ में आ गए हैं। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ। तीसरा उपाय आपको करना है कपूर से, लेकिन कैसे करना है और क्या-क्या इसके फायदे होंगे उससे पहले जल्दी से करेंगे वीडियो को लाइक, और जितने भी भाई बहन इस आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। चलो अब सबसे पहले बात कर लेते हैं इस तीसरे उपाय के फ़ायदे क्या होंगे, ठीक है। इसके फ़ायदे बहुत ही ज़्यादा स्पेशल हैं, बहुत प्यारे हैं। इसका एक फ़ायदा तो बहुत ज़्यादा है कि अगर आपके घर में निगेटिव एनर्जी प्रवेश कर चुकी है, जब हमारे घर में नकारात्मक ऊर्जाएं प्रवेश कर जाती हैं तो हमारे घर में लड़ाइयाँ बहुत होती हैं, लोग बीमार बहुत पड़ते हैं और हम कुछ भी कर लें, कितनी भी मेहनत कर लें, हमारी कोई भी इच्छा पूरी नहीं होती। तो उस निगेटिव एनर्जी को दूर करने के लिए इस अमावस्या तिथि पर आपको एक उपाय करना है। उसके लिए आपको लेने होंगे मात्र दो कपूर के टुकड़े, गिन करके दो कपूर के टुकड़े लेंगे। साथ ही साथ आपको लौंग लेना है, जो लौंग लोगे वो चार लौंग आपको लेने होंगे गिन करके, और उस लौंग में इस तरीके से फूल लगे हुए हों, ठीक है। चार लौंग, दो कपूर के टुकड़े, और आपके घर का जो भी मध्य बिंदु हो, जो भी मिड पॉइंट आपको लगता है कि ये हमारे घर का मध्य बिंदु हो सकता है, वहां पर आपको एक छोटे से दीपक में उनको रखना होगा। दो कपूर और चार लौंग को रख करके आपको अपना जो मुख रखना है वो साउथ डायरेक्शन यानी कि दक्षिण दिशा की तरफ रख करके और उसको जला देना, ठीक है। जब तक वो जल रहा है अपने पितरों का ध्यान करेंगे, स्मरण करेंगे कि हमारे घर में जिन भी वजह से समस्याएं आ रही हैं, प्रॉब्लम्स आ रही हैं, आप हमें क्षमा कर दें और हमें इन सभी समस्याओं से मुक्ति दें। अपने अकॉर्डिंग प्रार्थना करेंगे। जब वह जल करके ख़त्म हो जाए कपूर और लौंग, तो लौंग की राख आपको इस दीपक में मिलेगी, ठीक है। उसको उठाएंगे और आपके घर के आसपास में कोई भी पीपल का पेड़ हो उसके नीचे ले जा करके आपको उस राख को डाल देना है। इस उपाय को भी करने का कोई टाइम नहीं है, सुबह दोपहर शाम रात कभी भी आपका मन करता है इस उपाय को कर सकते हैं, ठीक है। इससे प्यारा उपाय नहीं हो सकता अपने घर की किसी भी प्रकार की निगेटिव एनर्जी को घर से दूर करने के लिए, ठीक है, करिएगा ज़रूर। तो यहाँ पे हम लोगों ने तीन उपाय की बात कर ली है। अब जो उपाय की बात हम लोग करने जा रहे हैं, अब तक हमने तीन उपाय की बात की है, आप चाहें तो वो तीनों उपाय करें या ना करें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये जो मैं चौथा उपाय आपको बताने जा रहा हूँ, यह उपाय तो आप सभी लोगों को ज़रूर करना है, क्योंकि यह सबसे प्रसिद्ध और सबसे फेमस उपाय है अमावस्या तिथि का, ठीक है। देखो क्या करोगे, आपको लेना होगा कपूर के टुकड़े। कितने? दो कपूर के टुकड़े फिर से लोगे। अब यहाँ पे दो दूसरी चीज़ लेनी है, वो चेंज होती है, और वो आपको लेनी है एक कटोरी चावल, और वो चावल कच्चा चावल होना चाहिए, चाहे वो टूटा हुआ चावल हो, चाहे खंडित हो, चाहे खड़ा खड़ा चावल हो, उससे दिक्कत नहीं है, बस एक कटोरी चावल लेंगे, ठीक है। इन दोनों चीज़ों को अमावस्या तिथि पे शाम के टाइम पे छः बजे के बाद, कब? शाम के टाइम पे छः बजे के बाद में जो आपके घर का चौखट होता है, एक होता है मेन गेट जो लोहे वाला होता है, लोहे वाले के पास में नहीं, जो लकड़ी वाला दरवाज़ा होता है उसका मेन गेट होगा। दरवाजे के चौखट के अंदर नहीं बल्कि चौखट के बाहर किसी भी साइड, चाहे तो इस साइड या फिर इस साइड, आपको उस एक कपूर को रखना हो, अ, उस एक कटोरी को चावल वाली रखना होगा, उसके ऊपर एक कपूर को रख देना, ठीक है, और उसको ढक करके वहीं पे रख देना। इतना करने के बाद में आप फिर चले जाएं सोने के लिए, या फिर आप जो कुछ भी करना हो चले जाएं। अगले दिन जब आप सुबह के टाइम सो करके उठेंगे, ठीक है, ये आपने कब रखा था? अमावस्या तिथि पे शाम के टाइम पे। अगले दिन जब आप सुबह सो करके उठेंगे तो उठने के बाद में सबसे पहले आएंगे और उस कपूर के टुकड़ों को जलाएंगे। स्नान वगैरह करने के बाद में इस कपूर के टुकड़ों को जलाएंगे, अपने पितरों का ध्यान करेंगे, स्मरण करेंगे, उनसे प्रार्थना करेंगे कि हमारे घर में इस तरीके से समस्याएं हैं, हम लोग बहुत परेशान रहते हैं, हम लोग बहुत ज़्यादा कष्ट में हैं, आप हमारे इस संकट को दूर करें। जब तक वह कपूर का टुकड़ा जल रहा है तब तक आपको प्रार्थना करनी है, ठीक है। जब वो कपूर का टुकड़ा जल करके ख़त्म हो जाए तो उन जो चावल के टुकड़े होंगे, चावल के दाने होंगे, उनको उठाएंगे और किसी भी पेड़ के नीचे जहाँ पे चिड़िया वगैरह आती हैं, चाहे पेड़ के नीचे या फिर अपने घर के छत पे या फिर अपने घर के बाहर, किसी भी चिड़ियों के लिए आपको उन चावल के दानों को छींट देना है। यकीन मानिए, अगर यह उपाय आपने कर लिया तो कभी भी आपकी लाइफ में, कभी भी आपके जीवन में पितृदोष की समस्याएं नहीं आएंगी। अमावस्या तिथि का यह उपाय हर बार गुरुजी अपनी कथा में बताते हैं, चावल और ये कपूर वाला चावल, आप जो कपूर जलाना है वो आपको रात के टाइम पे नहीं जलाना है। कपूर जलाने की जो विधि है वो आपको सुबह के टाइम पे अमावस्या तिथि पे रखोगे, जलाओगे, अमावस्या के अगले दिन सुबह के टाइम पे जलाएंगे। प्रार्थना करने के बाद में जब कपूर का टुकड़ा जल जाए तो उस कटोरी को उठाएंगे, किसी भी पेड़ के नीचे डाल देना। कभी भी लाइफ में आपके पितृदोष की जो समस्याएं होंगी वो कभी भी होंगी नहीं, ठीक है। हमेशा आपके पर पितृ आपसे तृप्त रहेंगे, आपसे खुश रहेंगे। कोशिश की है मैंने आप सभी को बहुत ही अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। कुछ पूछना है, नहीं समझ में आया, नीचे कमेंट सेक्शन में पूछें। और अगर आप लोगों में से किसी को भी मुझसे फ़ोन पे बातें करनी है, मैसेज पे बातें करनी है, तो आप हमें इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसके लिए सर्च करना होगा thenaturalplanet 108। वहाँ पर हम लोग बहुत सारी बातें कर सकते हैं। और हाँ, यहाँ अगर आप मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।